हम समय समय पर एमएसपी के दाम निर्धारित करते हैं, जो सीसीएपी के सीएसीपी के जो रिकमेंडेशंस हैं, उस पे आधारित जो एमएसपी के दाम तय होते हैं, उस विषय में आज बहुत महत्वपूर्ण बढ़त किसानों के लिए मंजूरी दी गई है। शायद कई वर्षों में सबसे अधिक बढ़त इस खरीफ के दामों में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में स्वीकृत की गई। जैसा आप सबको अवगत है, प्रधानमंत्री जी ने जो समर्थन मूल्य है, ये लागत से 50 प्रतिशत कम से कम ज्यादा होगा, ये निर्णय कुछ वर्ष पहले लिया था और उसके फलस्वरूप समय समय पे एमएसपी निर्धारित की गई है। इस वर्ष की वृद्धि कई वर्षों में सबसे अधिक वृद्धि है और जो अलग-अलग किसानों के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने समय-समय पे काम किया, उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपसे जरूर चर्चा करूँगा, जिसके फलस्वरूप एक एमएसपी है, एक खाद्य जो फर्टिलाइजर है वो पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो, बीज की कभी कमी ना आए, इन सब अलग-अलग निर्णयों के कारण मुझे आपसे बताते हुए खुशी होती है कि ओवरऑल जो फूड ग्रेन प्रोडक्शन है खरीफ का, वो 285 मिलियन टन्स यानी 2850 लाख टन जो 18-19 में था, वो बढ़ के इस वर्ष का अनुमान है कि 330 मिलियन टन, 3300 लाख टन तक जाएगा, यानी साढ़े चार सौ लाख टन की वृद्धि इस मात्र चार वर्षों में। शायद ही कोई देश होगा दुनिया में जिसमें इतनी बड़ी मात्रा में फूड ग्रेन आउटपुट बढ़ा हो, खासतौर पे कोविड, कोविड के बाद ये यूक्रेन की युद्ध, इस सब के बीच में फर्टिलाइजर के शॉर्टेजेस, ट्रांसपोर्ट फ्रेट की समस्या, इस सबको जब हम देखते हैं, ऐसे विपरीत परिस्थितियों में माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जिस प्रकार से खाद्य सुरक्षा की भी चिंता की गई और हमारे किसानों की विशेष रूप से चिंता की गई, वो वास्तव में सराहनीय है। और अभी भी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस में वृद्धि की गई है, वो वृद्धि अगर हम अलग-अलग जो क्रॉप्स देखें, उसमें मूंग दाल पे सबसे अधिक वृद्धि की गई है। मूंग में दस दशमलव चार, टेन पॉइंट फोर परसेंट वृद्धि करके पांच हजार सात सौ पांच रुपए की जो लागत है, उसके बदले सात हजार सात सौ पचपन रुपए मूंग पर एमएसपी निर्धारित की गई है।
निर्धारित थी पिछले वर्ष और अब उसको बढ़ा के 2023-24 के लिए आठ हजार पाँच सौ अट्ठावन रुपए, यानी 10.4 परसेंट की वृद्धि 8,558 मूंग दाल पर नई खरीफ मार्केटिंग सीजन के लिए एमएसपी को सुनिश्चित किया गया है। इसी प्रकार से जो ग्राउंडनट है उसमें भी 9 प्रतिशत की वृद्धि हुई है और अब छह हजार तीन सौ सत्तावन रुपए ग्राउंडनट की एमएसपी रहेगी। सेसमम सीड जो है, सेसमम में भी दस दशमलव तीन प्रतिशत की वृद्धि की गई है, आठ हजार छह सौ पैंतीस रुपए उसका एमएसपी तय किए, किया गया है। और आ, पैडी जो साधारणतः बड़े मात्रा में आ, उत्पादन होता है, पैडी की एमएसपी में सात प्रतिशत की वृद्धि की गई है। कॉमन ग्रेड में दो हजार एक सौ तिरासी रुपए, टू वन एट थ्री प्रति क्विंटल और पैडी ग्रेड ए में दो हजार दो सौ तीन रुपए प्रति क्विंटल की नए निर्धारित एमएसपी को आज कैबिनेट की मंजूरी मिली है। इसी प्रकार से ज्वार, बाजरा, रागी, मेज, तुर, अरहर दाल, उड़द, सनफ्लावर सीड, सोयाबीन, निगर सीड, इन सभी में लगभग छह से सात प्रतिशत की वृद्धि इस खरीफ मार्केटिंग सीजन के लिए की गई है। डिटेल्स आपको उपलब्ध करा दिए जाएंगे। कापूस में, कॉटन में बहुत बड़े रूप में वृद्धि करने का निर्णय कैबिनेट ने लिया है। कॉटन की मीडियम स्टेपल एमएसपी को आठ दशमलव नौ, लगभग नौ प्रतिशत बढ़ाकर छह हजार छह सौ बीस किया गया है और लॉन्ग स्टेपल कॉटन को सात हजार बीस यानी दस प्रतिशत की वृद्धि कैबिनेट ने आज स्वीकृति दी है। इन सब कार्यक्रमों के साथ साथ एमएसपी की जो बढ़ती हुई दाम है, इसके साथ साथ जैसे मैंने बताया, चाहे वो बीज हो, चाहे फर्टिलाइजर हो, जो बिना बढ़त के इतने दुनिया में इतने दाम बढ़ गए, लगभग तीन गुना चार गुना होने के बावजूद भारत में फर्टिलाइजर के दामों में जरा भी वृद्धि प्रधानमंत्री जी ने होने नहीं दी, जिसके कारण हमारे किसानों को बहुत लाभ मिला। शायद एक एक किसान का लाभ देखने जाए तो हजारों रुपए का लाभ किसानों को सिर्फ और सिर्फ फर्टिलाइजर दाम ना बढ़ाने से पिछले वर्ष में मिला है। और।